आपके पास आपकी डेटा डेफिनेशन लैंविस्टी डीएल था डीटेबल के बारे में बात की थी अपडेट टेबल के बारे में बात की थी यह कुछ चीज़ा थी जो हमने वहां पर पढ़ लिए आज का जो टॉपिक है that is all about dml data manipulation अब तक जितनी भी साल आपकी गुज़र चुके है जो नियु नाइज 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 सिक्सक्राइज देटा मैनुपिलेशन लेंज के जादा कृश्चन जाहता है क्यों नहीं है क्यों है यह चीज़े पूछ रहा होता है यह आपके पास आते हैं के लिए के लिए टेपल बनाने के लिए टेडियल के क्वेश्चन कम आते हैं इस कंपर्टू डियमेट और बच्चों की लॉजिक बिल्डिंग को यह जड़ा तर्मस्ला आता ही उनका डियमेल के अंदर आपके पास आप कमांड यूज करते हो इंसर्ट रही इंसर्ट के बाद भी यूज अपडेट यह तो वाहिद कमांड हैं जो आपके पास सबसे ज्यादा यूज की जाती है डेटा इंसर्ट करने के लिए इसके इलावा आप इसमें डिलीट भी यूज करते हो बिसिकली आप जब अपडेट में ही डिलीट वगयरा की कमांड साथ डाल देते हो डिलीट के इलावा सेलेक्ट वैसे तो कहते हैं कि डियमिल में नहीं आता लेकिन हम इसको इसी के साथ रहे जाएंगे सेलेक्ट वाली जो कोईडिस हैं इसमें बहुत सारी चीज़े और आज कि स्टार्ट करते हैं सबसे पहले इंसर्ट की कमांड से मेरे पास हम जो बात कर रहे हैं इन टेबल की बात करेंगे और अब होता किया है आपके पास हमारे पास मुझे सब्सक्राइब बनाया था इसका हमने प्रैम्री की नम को रखा था अपर समय ने मों सिटी वगरा भी कर लिया था सिटी कंटी कर लिया था और प्रोड़क्स पी कर लिया था एंड टेबल टेबल डेफिनेशन लेटी अब टेबल में टेटा एंटर करवां कि यूज कमार्ण इंसरट किसमें इंसर्ट करना है डेटा करना अब मुझे कौन से टेबल में से सब्सक्राइब करना है डेंट अब आप लिखोगे इंसर्ट इंटू आगे टेबल नेम पिच जिए और ब्रैकट के अंदर आप डालोगे कि आपको कौन-कौन सी फील में डेटा डालना है मैंने कहा मुझे मेरी नम फील में डेटा एंटर करना है जो कस ने में उसमें डेटा एंटर करना है और जो पर नमबर मैंने डाला 1001 कॉस्ट्रम नीम अधिव एंटर अली अपना सिटी अब देखो यहां पर चुम मेरे पास प्रचार लिखा था वार्चार लोग यहां पर मैं ऐसा इन्मेर्ट इंवर्टेट कॉमास की तरहां लिखे जा था लिए हैं नहीं पहला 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 डेटा एंटर हो गया मुझे दूसरा डेटा एंटर करना था मैंने लिखा इंसर्ट इंटू ऑर्डर ब्रैकेट ओपन मुझे उसका कस्टमर नेम पता चला बाद में फिर मैंने नम एंटर करवाना था बस मुझे पास यह दूई चीज थी किस सब लॉंग करता है मुझे इसका कोई आईडिया नहीं तो अब नाव मैं वैल्यूस लिखूंगा ब्रैकेट ओपन यह आगे पीछे ल में लिखोगे वह उस थे सब से चले का है मैंने यहां कsty मैं नेम नेम आयका काउमा नम 10 मुझे नहीं पता था मैंने उपडिया नहीं किया यहां पर यहां पर मुझे वैल्यूद एंटर करनी की जरूत नहीं है कोई इशुज को यहां तक इंसर्ट करने में मुश्किल नहीं है यह डेटा इंसर्ट करना मुश्किल नहीं है जैस्ट यू नीट फॉलो दिस सेंटेक्स पेपर्स में नॉर्मली अभी वैं अगर बात करूंँ खर मैं स्टूडेंट्स के नाम नहीं लूँगा यहां पर लेकिन जिन जन्हों ने भी पेपर्स दिये हैं मॉप कि उनमें से मेज्जॉरिटी स्टूडेंट्स की यह जो डीडीयल के अंदर को सही से समझ नहीं पाएं और सिंटेक्स के साथा तर इशुज आयते हैं को मैं कॉलेज में डिसक्स करेंगा एनिवेश यह आपके पास आ रहा है यहां तक किसी को कोई इशुज हैं इंसर्ट करने में इस हैं इस इस मां जैरेट कशफ मिशल समी शाह अब्दॉल्ला और वाली यह तो सिंपल सीथा सीथा इंसर्ट करने के तरहीं का था मेरे पास अपडेट आ जाता है कैसे करोगे अपडेट कि अब कि अपडेट करके नहीं पिटा सलेक का मैंने बता रहा है सलेक्ट इस उन्हीं यूस्ट्टू डिस्प्ले तेंग्स जब भी आपको कुछ चीज़ें इंसर्ट वगरा करनी हैं वी विल सिंप्ली यूज इंसर्ट कमांड अपडेट कमांड और याथर इंसर्ट विल यूजुणी झेल इसनवरें अप्डेट रू सकते हैं मैंने यहां पर फराग का सिटी डालना भूल गया रहे हैं फराग का सिटी मुझे नहीं मालूम था अब मालूम हो चुका है तो मैं क्या करूं कि update डिरेक्री डेन अप्डेट द्रखन किLewn अब अब अदेट की मानज सकते हो अपडेट विखा आपने कौन से टेपल को अपडेट करने लिए निदु मैं से अपडेट आदर टेबल को इभग तेछंविट deep ने अपने टेपल को आपडेट में ले क्या अप्डेट करना है एक नीट तू सेट इस इटी इस इटी को सब्सक्राइब क्या वेलु रखनी है इस इकुल सुपोज तफोर इस फोर्ड इस विडिया राइट सेट इस पी मुझे फील को सेट करना है फील नेम इकुल सू थैन यस लंडन बट यह लंडन किसके लिए है सुफ तो अधनिवाइब आव राइट विडिया लब वेर नम इस इकुल स्टू वन जिरो जिरो फाइब जैसे ही मैं एंटर करूंगा यह एक्जिक्यूट होगी क्या होगी और के टेबल का बेट कोने के लिए रख दिया जाएगा वी उस सेटी को लेंडन साइट कर दिया जाएगा किसको सेट किया जाएगा उसको जिसकी नम की वैल्यू वन जिरो जिरो फाइब देखो है मुश्किल नहीं आपको जस्ट एक एक चीज लेकर चलनी है कि है नॉर्मल इंग्लेश अपडेट और करो सेट कर दो सिटी को लेंडन जहां पर नम की वैल्यू 1005 मुझे लेंडन के साथ साथ हो सकता है कि मैंने जो नाम डाला था नाम की स्पैलिंग मैंने गलत कर दी तो कॉमा आविल राइट नेम इस इकोल स्टू कि हो सकता है उसकी स्पैलिंग ये तो यह एक विल वाकल टेबल में जाके नेम की वैलू यह सैटकर देगा करती होती तो भी उसको ऑवराइट कर देदा और नम की वैली इसकी कमांड आती हैं ज отвеч में हम select में के लिके निसी तरीके से अगर मुझे डेलीट करना हो data कि देटा डिलीट करना भी मुश्किल काम यहां यहां पर डेटा डिलीट करना भी सीधा सीधा है आप कैसे डिलीट करते हो मैं अभी एक टेबल के लिए खेल ओ डिलीट कहां सब डिलीट करने from table और आगिया और टेबल किसको डिलीट करना है वेर नम इस इक्वल्स टू 1001 पूरा का पूरा रिकॉर्ड रोड़ा देगा यह यह तरीका है आपके पास डेटा खाली करने अपडेट इंसर्ट इनी इशुस यह स्पैसिक टेलीट नहीं गडेगा स्पैसिक टीक टीन आपको सपोस्टंटेज दिलीट तो आप उसको क्या करो वानगण आप पूरा डिकॉर्ट करना है अगर वना तो आपका टेबल सब्सक्राइब करना आपने लिखा अपडेट ऑडर सेट सेटी इस इक्वल टू एम्टी स्पेस विए नम इस इक्वल टू 1001 से सेटी को एम्टी कर देगा कि अपने रोजा खोल लिए यह आप तक रखा हुआ है अपने पर लुट्वरवति आपकेसी उसलिए रहीं है नहीं मेरा क्रेशिन वह अचीव साय में हमें आर्फेतों खर आपकेसी इसलिए नहीं आपकेसी कि अब जो कमांड से जागने वाली है अब मेरे पास आ जाती है सलेक की कमांड से लेक यूज क्या जाता है डिस्प्लेय करने के लिए मैं लेखा सेलेक्ट कि आगे हम लिखते हैं कौन सी सेलेक्ट करनी तो मैं सेलेक्ट फील नेम कहां से उठानी फ्रॉम टेबल नेम मैं चाहता था कि सारी की सारी टेबल में जितना डेटा है ना सब कुछ आउटपुट कर ले मैं क्या लिखूंगा सेलेक्ट स्टैरिक फ्रॉम टेबल टेबल नहीं गया है मारे पास और नहों वाट विल है जैसे ही में यह कमांड एक्जीक्यूट करूंगा लिख पिस्स्टैरिक तरिक में आल virt मेरे पास भी टेबल में जितनी फिल ना इस वह सारी की सारी उस में शॉन में जतना डेट्था ऐधरिए समय के मतलब होता है और जितनी फील थे सारी के सारी आउटपुट करते हैं मैं चाहता था सेलेक्ट सिर्फ और सिर्फ नम कस नीम फ्रॉम और क्या होगा ते को सलेक्ट के आगे मैंने मैं मतलब नम के अंदर जितना डेटा पड़ा है वह कौन से टेबल से टेबल से उठाके ले आए कोई यहां तक कि वह सीडी सीडी चीज़ें अभी अब थोड़ा थोड़ा इससे डिफिकल्टी लवल बढ़ाते हैं मैं चाहता हूं कि मुझे नम का स्टमर नेम उन और यह उन कस्टमर का आउटपुट करके दे जिनका नाम अली है जितने भी अलीज आं मुझे नहीं मैंटर करता मुझे उसका कस्टमर ने नमबर और इस टी आउटपुट कर तो चलो राइट एक वेरी तो डिस्प्ट यह नम न सदीन इंग अफ ती कॉसमर व्स नम इस का आई जल्दी सब्सक्राइब लिखके तो आप गविए टू मिनिट्स नहीं यहां पर चैक प्रसेंट कर दो चोटी सी तो स्क्वेडी है चोटी-चोटी कोई ही जगाप प्रसेंट कर दो स्क्वेडी है काफी सारे रिप्लाइज आए उन सब मैं गर्बर जो आप लोगों कि वह क्या गर्बर है सेंटेक्स को फॉलो करो मसला पेपर बनो यही मिस्टेक करते हो आधी जहार चीज़ें सही लिखते हो फ्रॉम और यह सीधा सीधा एक सिंटेक्स आगया है अगर मैं सिर्फ इस सिंटेक्स को एक्जिक्यूट कर देता हूं तो मेरा मसला क्या आना है कि नम और सीटी में जितना डेटा पड़ा इन दोनों फील्स के अंदर वह सारा का सारा एजट इस आउट्पूर्ट हो जाएग ज망 भी उस पई चागर प्रैक्ट्रस गरू जाथा क्रैड़ा लेकिन अगर यह करता हुए तो मुझे सिफ क्या करना आ उसका करना है उस कस्टॉमर का जिसका नाम अलिया स्वंत्र मूझे नहीं कहा गरता है वेर कस्त में बेटा कस्म मर नेम पूरा नहीं है फील्द के नाम वही लिखो जो पेंटेबल में गविए एपनेशिंग में वही की नाम आपको लिखने है ब्सक्राइब इस इकविल्स दू कल्के लिए देशिव लुग स्टेबल का नाम जैंज करदेन है तो तो ही वाली अब्दॉल्ला चीज़े सही थी लेकिन कौन से टेबल से पहले वह मैंशन करना होता है वाली इस ट्लियर नाओ वाट यूनीट टू यहां एक काम करते हैं एक से लज़ा आप सबको इस टेबल का नाम मैं चेंज करता हूं बहुत जाएं कॉम्प्लेक्स तिकाव गाएं इस टेबल का नाम है टेवल इन आपको करना क्या है आपको करना क्या है आपको आपको करते हैं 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 लेविन टॉर्ट लेखो क्वेड़ी आपको टेबल नाम पता है कंडिशन किया है कंडिशन बाद में लिखी जाती है लेविन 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 लेखीश स्यूल लेभंगे ओने स्क्राइब लेखी जाए है घाक्टी अपिक्ली प्रफेक्ली अपिक्ली अमधर कर दो अब्दुल्ला चोटा से मसला है बिटा इक्वल तुनहीं है simple statement what you need to do is you need to select book ID from table underscore book where price is greater than 11 dollar dollar examiner आपको देता है तो फ्राइस के दे रहा है लेकर क्योंके टेबल में भी नहीं है और कभी भी आप इंटीजर वैल्यूस यह इन वैल्यूस के लिए निमेरिकल वैल्यूस के लिए साइं यूज नहीं करते हैं वहां पर यह यूज नहीं करोगा सेंपल अब आप आई नीट तो सी दी प्राइज क्र声 के लिए दी हैं वर भी नहीं भी देसी णंना आप यिण आइडी एज वन जिरो जिरो फाइव विट आपके इस लिखना आ गई है तो अब चलों सब्सक्राइब बढ़ाते हैं तो आउट पर या और टिस्प्लेइ और लिए ऌर्णा Criminal शो खुड अखोनि गाम अग्सारने छल्छे आप आव और खोंस्दन अग्सारन अज. है फट्यडल्ल Mad hå हुड्य तो फॉड्ड आय झजस आग और दें आवर कь ग्रस्टाव और कि लेज देन कि फिफ्टीन डॉलर कि याद रखना मुझे बुक आईडी चाहिए जैनरेट टाइप चाहिए उन सारी बुक्स की जिसकी प्राइज लेज देन फिफ्टीन डॉलर है अब इस सिनेरियों कि आप जो नॉली काम करते हैं आप नहीं कर सकते हैं कि क्या मसल़ा आएगा आएगा डिफेंट टेबल्स है सबसे बड़ा मसला है टेबल का बुक आईडी के लिए यहां पर बिसिकली जो भी लिखता था फील ने उसके आगे उसका टेबल लिख देता था बुक आईडी इस फॉम टेबल बुक वाइल मैं जैनरे टाइप इस फॉम दिस टेबल डोनों टेबल कैसे सेलेक्ट करूंगा दोनों टेबल सेलेक्ट इतने सिंपली नहीं किया जा सकते मतलब मुझे दो अलग लग टेबल से जब डेटा लेकर आना होता है तो उसके लिए वी कि इनर जॉइन इनर जॉइन का मतलब होता है कि अंदर से यह डो टेबल को कनेक्ट करता है कैसे करोगे आप ऑन दी बेसिस आफ फॉर इन की तो फॉरन की का आपको यहां पर रेफरेंस देना ज़रूरी है अब कैसे करते हैं इस पर आजाते है कि आपने यहां पर अब काम करना है काम करने के लिए सिंप्ली लिखना है कर चुके है तो आपने लिखना है सेलेक्ट अब वैसे अलग अलग भी लिख सकते हो लेकिन इस पर सबसे बैटर है कि आप इस तरीके को फॉर्माट को फॉलू करो आपके लिए भी आसानी रहेगी एक्जैमने को समझाना भी आसान रहेगा आप पहले लिखोगे टेबल का नाम जो जो फील को सलेक्ट करना किस टेबल से मैंने कहा टेबल अब बुक डॉट टेवल बुक से हमें कौन सी फील उठानी है हमें बुक आईडी चाहिए अब कि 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 मैंने कहां सेलेक्ट टेबल बुक टेबल का नाम देन डॉट और फिल का नाम दूसरी फील कौन सी यह टेबल जैनरे डॉट उसमें से कौन सी उठानी है मुझे जैनरे टाइप चाहिए फ्रॉब जिसमें से में सारह काम करें हम टेबल बुक पर चाहिए तो मैंने का अफ्रॉब टेबल से बॉब प्रॉम टेबल बुक इनर जॉइंट इनर जॉइन लगाना है किस पर लग्ष के इनर के बाद स्पेस पर जॉइन है आप आउटर जॉइन वगड़ा भी आते हैं है है हम इनर जॉइन की की बात कर रहें कि आप भी सिलिस अंचांब बेरें किस बेसें पर किसके साथ говоря ई टेबल अंढर स्कूर जैनरे लेकिन किस बेसिस नारे हो 6 किस बेसे बना रहे हो दोनों का कैसे बनाया है जैनरे आइडी से बनाया है तो आप अब क्या लगें क्या करोगे टेबल का नाम टेबल अंडर्सकोर बॉक डॉट जैनरे आइडी इस इकल स्थू टेबल अंडर्सकोर जैनरे डॉट जैनरे आइडी यह क्या करेगा इन दोनों का आउट पूट कर देगा हां अब आपको कंडिशन लिखने हैं अब कंडिशन लिख लो वेर प्राइज इस प्राइज इस लेस देन कितनी है 15 है 15 कोई कोई इनर जॉइन के लिए इनर जॉइन का बिटा देखो एक एक स्टेप या तो पहला तो आपको सेलेक्ट करना है करने के लिए आप सबसे पहले हैं पहले लिखते हो और फिर डॉट डालके फील नेम लिख लेते हो जितनी भी आपको फील सेलेक्ट करने जो जो टेबल के नाम से आपने सीधर सीधर जाके उनको सेलेक्ट कर वारी है फिर आप जिस टेबल पर ज्यादा काम करें तो फ्रॉम टेबल बुक दूसरे टेबल का नाम लगाने के लिए आप क्या करोगे आप इनर जोइन की स्पैलिंग मैंने गरत लिए तो प्रेक्ट कर लेना अब आई डबल अने कि I you कि तो और मैंने कहा कि टेबल एक टेबल गनाब इनर जॉन दूसरे डेवल गना किस बेसिस पर है औब होता ने इस पर कैसे कि आ है आपने आपको फोरुण की का टेना है तुम के नाम अगें उन्हें का नाम जब भी बनेगा एक टेबल की प्रैम्डी की दूसे टेबल में आज़ा फॉरं की काम कर रही होगी वेर आगे कंडिशन लिखो ना लिखो यह कोई टूपैरी डिपेंड करता है क्लियर है कि यह सब्सक्राइब किसी को कोई क्वेरी से एहमद, अब्दल्ला, अनास, जैरेद, वली, पशफ, रिपीट कर तो, बड़ा क्या रिपीट कर तो, मुझे प्लीज ही बता दोगा यह एक्जैक्टी सुदोगोट की तरह वली, पटा रिपीट कर दूँ झाल झाल यह याद रखना चीज़े जब भी आपको सेलेक्ट करना होता है दो अलग अलग तेबल के लिए आप सेलेक्ट करते हो पहले की और फीर आप लिखते हो फ्रार्म दूनों टेबल के नाम लिखने एक टेबल का करो नाम दूसरा कीवर्ड पृइवर्टे हों दोनों के बीच में इनर जॉइन और दूसरे टेबल का नाम आब थे कि यह बनकल को आपने जॉइं किया लेकिन लुक्ट कि मैं आम आपने लिखने हैं आप जो लख रहे हो ना यह बिसिकली आपने एक जगा की प्राइमरी की को यहां पर यह फॉरन की होगी और यहां पर यह मेरी प्राइमरी की है और आपने इंडियन जो कंडिशन है कंडिशन जलूरी नहीं हर बर आपके पाश गिरा लें नाओ और बन्हों को क्व вли्डों सब्सक्षिक्राइमरी क्या की है a क्या ह। ब् lic y all right a k celular it's play जो है नम न कंट्रीनें अल्डी लिए कुस्टमर अप्रेटरियों प्राइब एक लिए प्राइब का स्टाइब व्यूंट ट्रूम्छ लिए व्यूंट अग। वेकली what I need to do is I need to select okay num num kis table se order ke table se to table ka naam phir field ka naam comma I need to output country name as well country ka stables hai it is from city details table ka naam dot field ka naam done yes sir enter from which table order table inner join order ke saath inner join koncetable ke saath city details city underscore details हमारा इन दोनों का connection कैसे बना हुआ है इसे बना हुआ है कि सिटी के दू तो और टेबल की सिटी की फील से हाँ हुआ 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 है इसकी लॉजिक क्या है तो पिटा कपसे लॉजिक ही तो समझा रहा हूँ आप पहले टेबल का नाम लिखते हो फिर फील का नाम लिखते हो अगर तो अलग लग टेवल से उठा रहे हो यह टू अलवस पूलाक तस यह टू ट रहे चलेक टीम थन फिल्ड नें पहले टीम फिल्ड नें विल्ड नें पहले विल्यं पर from which table order table day was a connect कि या रहा है सिपील से किये बोर किया जा रहा है ट्रीटेम्टे इतनर uh city किया जा रहा है जाहिये जो हिंये जैनिस सथ márट्र हुड किया जा रहा हूह रहा है बेजसेंट इस सिटी इस इते ठेश folder il यह इस प्राइमरी की वर्किंग एजा फॉरिंग की इन दी ओर्डेवल यहाइव मैंशन इस तेबल की कौन सी फील सिटी यह किसके मैंशन पर यह सिटी डीटेल्स के टेबल के सिटी की फील यह वाले और यह वह वह सिटी है अब्याद दो दॉत्ति टीए टैल्स की वालिक और कुई और कुई आपडूला अनस अहमत मेशाल नो सार्व हो गया हुआ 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 है इस एक्सल फाइल गूगल पड़ी विया एक ले लो मुझे समस्ता है वैसे गूगल अप्लोड़ेट है मुझे इसको भी सेफ पर गया अप्लोड कर देता हूँ इसमें अराउंड वन टूटल सेवन शीट सें तो देख लेना किसमें कहां पर क्या मुझे खुद यात नहीं है नाव राइट अ कोईडी कि डिस्प्लेट कि लुध बीशन लॉदप्च टेस्प्लें कि. व्यESयन अननow अ sustainable 2008 आवरे टापर आखूजन e 9618 we need to output id n name of all the students who are taking 9618 क्या इसमें इनर जोईन लगेगा लगना चाहिए अब लगा के देदो मुझे आइकस समझा चुक्या तो प्लीज वह नौ सलेक्ट मुझे क्या करने आइडी चाहिए आइडी मैंने का मैं सब स्टूडेंट सब्जेक्स के टेबल से अगर तो मुझे सब्जेक्ट कोड डिस्प्ले करवाना होता तो मैं वापस लिखता स्टू एस्टीडी सब्जेक्स डॉट सब्जेक्स कोड क्योंकि मुझे यहां पर सब्जेक्ट कोड को डिस्प्ले नहीं करवाना सिर्फ उस पर कंडिशन लगानी है तो यहां पर सब्सक्राइब पर नहीं लिखंगा मुझे नेम उठाने स्टूडेंसुरेंट के टेबल से कॊंसी Może डिब लो कहीं सब्सक्रीन कि कंसे सब्सक्त कि कर रहाना है कैसे कनेक्ट करवाना स्टूडें कि के इस एक्टिंग एजा स्टुडेंट फॉरिंग की इन स्टुडेंट सब्जेक्स टेबल तो हो गया वैर इस वेर को आप नेक्स लाइन पर लिखना चाहू लेख सकते हो वैर सब्जेक्ट कोड इस इकोल सुनाइन सेक्स वन एट अब यह चीज़े क्लियर है अब अच्छा मैं चाहरा था कि यह चो आईडी और नाम आउटपुट कर रहा है तो मैं चाहरा हूं कि अलफाबेटिकली और ऑफ नेम में आउटपुट करें तो उसके लिए हम क्या करते हैं एक कमांड लिखते हैं और बाई और बाई का मतलब होता है इसको और में करते असेंडिंग और डेसेंडिंग और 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 बाई किस फील के साफ़ और करना है इस नेम तो कि कि असेज़ करें एड लिए अली पहले आएगा फिर फात्मा अउब और बाहेम आएगा डेन साओं लेकिन मैं चाहता तो इसको डिसेंडिंग और में तो मैं डिसित निकोंटर के लिए लिए यह टेसी तो यह चेंज कर देता हूं तो आप यहां पर लिखोंगे और बाइब आगे फील का नाम और असेंडिंग और मिलाना है यह दिस सेंडिंग और मिलाना है अब कुछ चीज़ें असी होती है जिसके मुझे नॉर्मली इस तरह करना होता है कौण्ट करना होता है तो उसके लिए हम करते हैं ग्रॉप बाइब एक और आप लेंगे ग्रॉप बाइब से पहले मैं कुछ और कमांड्स आपको बता देता हूं मुझे यह मालूम करना था बच्चों ने 96188 किया है कि मुझे काउंटिंग करनी है कि काउंटिंग कैसे करते हैं हमारे पास काउंटिंग सम यह एवरेज आगा मुझे का फाइंड आउट करनी हो तो हम कैसे करते हैं काउंट का सिंप्ली सिंटेक्स से सलेक्ट साहिए काउंट का फंक्शन बुलाया किस फील को काउंट कराना है मुझे सब्जेक्ट को काउंट करवाना है ना मैंने का सब्जेक्ट को काउंट करें कौन से टेवल से फ्रॉम स्टूडेंट सब्जेक्स के टेवल से क्या वेल सब्जेक्ट कोड इस इक्वल स्टू नाइन जैसे ही मैं यह लाइन एक्जिक्यूट करूंगा यह मुझे आउटपुट क्या करके देदेगा एक आउटपुट आ जाएगा वन टू त्री फॉर चार बच्चों ने नाइन सिक्वनेट यहाँ मैं चाहरा था कि इसको आउटपुट करा दूं किसी फील नाम एक मतब एक हैडिंग के साथ तो काउंट सब्जेक्ट कोड स्पेस आप एक हैडिंग का नाम लिख दो नीचे आउटपुट आ रहा होगा यह किसकी इसकी एक्जिक्यूशन इसका रिजल्ट आउटपुट इसी तरीके से एवरेज भी होता है इसी तरीके से आपका संबी होता है मतलब सपोज मैं चाह रहा था कि मुझे मेरी क्लास की टोटल एज क्या है बच्चों की मालूम करने थी मैं से लिखोंगा सेलेक्ट सम कर दे किसको सम करें एज को सम करें कौन से टेबल से फ्रॉम स्टूरेंस के टेबल से वेर अचा मुझे और आगे कुछ कि कंडिशन की जरुवत नहीं है तो खाली शोर दो कि अगर होती मैं लेखता कि सारी सुट सेंटें सेवेंटीन वालों को एड करें जो भी है प्रोड़क्ट आइडी 1005 होनी शाहिए उनको संब कर देगा एनी इसी तरीके से मुझे जब वह करना था तो सलेक्ट एवरेज एज एज का नाम आउट्पूट आ गया विश्टेबिल स्टूरेंस की टेबिल से जैसे लूप सब्सक्राइब यह खुद हो जाएंगी यहां पर आपको वह दनी यह खुद काम करता है यह अपनी अपने इसाप से खुद चल रही हो तो यह मुझे क्या करेगा एवरेज एज करेगा किस हैडिंग में एज की हैडिंग में और मुझे आउट्पूट करके दे है ुइसको जया है मेनी को साफ से गलते। फिर मैंग्स चाहिए बिए इसको में प्लिक नाम तबॉप फ्रॉम कॉन से टेबल स्टूरर्ण्स के डेपल से कि यहां पर मुझे पढ़ानी थी यही चीज़ मुझे पढ़ानी थी यह चीज़ हमने नहीं पढ़ा था अब्दॉल्ला सुर्भ तुम्हें नहीं पढ़ाया था बाकिया सब्सक्राइब कोई मसले अब एक रहा जाता है गुरुप बाइब बता देता हूं कैसे करते हैं कि हम गुरुप बनाते हैं सेम नाम के जो एक फिली करने जो सेम नाम का डेटा होता है न उसको वह एक ही काउंट कर रहा होता है यहां पर किसी को कोई क्वेडीज है पक्ता पर लेख तो ने बहुत हैं कुछ चीजए यहां पर चेक करो आज नॉर्मली आप यह लगाते हो तर्मिनेट करने के लिए रही तो यह क्या करेगा कस्टरमर के टेबल में हो रही है कि कस्टरमर के टेबल में है जितनी फील्स हैं उनका सारा पूरा कस्टरमर के टेबल आउटपुट कर देगा रन सीकुल किया मैंने ना लोग आगया नीचे आप चाहो तो इसमें प्रैक्टिस कर सकते हो यह ऑनलाइन सीकुल एडिटर आप गूगल पर सर्च करोंगे पॉरन आ चाहिए मैं चाह रहा था आई नीट तो सेलेक्ट कस्टमर आईडी फॉम कस्टमर रहे जितने भी कस्टमर से वह यह अब उनको आउट पुट कर देगा कि मैंने सब कस्टमर आइड लेगी थी तो इसने मुझे सिर्फ क्या किया क्स्टमर आइड अउट पूट करती है उसके साथ है और क्या क्या इन फॉमेशन थी एक ही बन्दा था तो उचारे कि क्या आई कस्टमर नेम एड्रेस कंट्री यह सारी फील्ड नेम्स थी मैं चाहरा था कि कि अज़ेक्ट कस्टमर आईडी कस्टमर नेम और पोस्टल कोर्ड फॉम कस्टमर्स वे कंट्री इस इकुल स्यु जर्मनी में जितने बंदे यह सारे के सारे आघे के लेकिन में साथा जर्मनी के अंदर को एक स्पेसिफिक मक्सूष पोस्टल कोड और था तो मैं बीच मैं एंड का ऑपरेटर भी लगा सकता हूं एंड रिज़िए मुझे सब्सक्राइड नहीं पता एक बंदे की मुझे कस्टरमर नेम और पोस्टल कोड पता था तो मैंने उसका कस्टरमर नेम एस लिकूंगा और पोस्टल वो तो बीच में एंड का भी आप एंड और और को अप्रेटर्स भी लगा सकते हो कोई मस्वाइज अब मैं यहां पर और डीटेल्स का भी एक को है ना मारे पास तो मैंने कहा सेलेक्ट सेलेक्ट स्टेरिक फ्रॉम और डीटेल्स यह मेरे पास और डीटेल्स का रहा है मैं चाहा रहा था कि मुझे पता चल सके कि मेरा कौन सा प्रोड़क्ट कितनी बार बिक है अब यहां पर चेक करो जैसे प्रोड़क्ट आइड़ी सापोस मेरे पास मेरे लेस के पैकेट से कित्री बार विक हैं एक दफा क्वेंटिटी ट्वेल्व है नीचे अगर हम इसको चेक करते हैं तो 11 तो वापस बताने हैं देखते नहीं आ रहा मैं काम करता हूं इसको चेक करने के लिए और बाइड प्रोड़क्ट आइडी असेंडिंग और रहे अब चेक कर रहो जैसे ही मैंने कमांड लॉंच की मिरे पास क्या हुआ प्रोड़क्ट आइडी असेंडिंग और में आगे स्मॉलेस्ट लाजए सब्सक्राइब कि प्रोड़क्ट आइडी वन कितनी कितनी बाइड बेका है ट्वेंटीफोर टैन फिफ्टीन ट्वेल फिफ्टीन अब मुझे इसकी कॉंटिटी एक साथ मालूम करनी थी कि कि सब्सक्राइब करना पड़ेगा तो उसके लिए हम यूज करते हैं कमांड हमारी ग्रुप फैसल होता है कि जो छी सेम टेटा वाले जितने सेम रेकॉर्ड वाले जितना भी video मुझे रूप वन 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 यह सब को क्या करेगा एक काउंट करेगा और इसका टोटल निकाल देगा कैसे इसको देखो यह आपके मैं मुझे प्रोड़क्ट आइडी और टोटल कॉन मलब उसके आउटपूट करना है तो मैंने कहा सेलेक्ट प्रोड़क्ट आइडी कॉमा मुझे सम चाहिए याद आए अभी मैंने सम को कसे लिखवाया था सम ब्रैकेट में आपने लिखा कि आपको कितनी कौन सी फील्ड का सम करना है मुझे क्या करना है इस फील्ड को सम करना है लेकिन इंडिविज्वली करना है कि वन का अलगते थी का उटपूट अलगते अगर मैं सिर्फ और सिफ यह लिखता हूं अगर सम अलेक्ट प्रोटक्ट सम कॉंटिटी फ्रॉम टेबल क्या नाम किया है अगर डीटेल्स है और इसको रंगरता हूं तो मेरे पास क्या हुआ टोटल मेरे पास जितने भी टेबल में कि जितनी वैलियू से सब को सम कर दिया लेकिन मैं चाहरा था कि हर अलग अलग आउटपुट करके शो करें यह प्रोड़क्ट डाइडी वन में कितनी कॉंटिटी सेल वी तुमें कितनी सेल में कितनी सेल वी में मेरा क्वेश्चन समझ आ रहा है नहीं आ रहा है तो अगर मु मैंने कहा था कि मैं इसका फील्ड का नाम भी डाल सकता हूं न तो एज टूटल कॉंटिटी जैसे ही मैं यह लिखूंगा न अब देख रहो यहां पर जो इसने हेडिंग का नाम के लिखा था अपनी मर्जी से डाल दिया था अब जब मैं इसको एक्सिक्यूट करूंगा तो यह जो नाम मैंने दिया उसको जो मैं सम्ट कर रहा हूं कॉंटिटी को उसको एज़ा क्या उट्पुट करें टूटल कॉंटिटी करें तो आप एज ना भी लिखो सिर्फ स्पेस डाल के लिखतो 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 होगे तो वह भी एक्सेप्टेबल है अब जो मेरा कॉंटिटी करके दे सही टूटल कॉंटिटी अब मुझे क्यूंकि आपको इसमें हर उसके लिए अलग-अलग करना है तो मैं ग्रूपिंग करूँगा मैं चाह रहा हूं कि ग्रूप बना दे बाए प्रोड़क्ट आईडी अब चेक करें क्या हुआ प्रोड़क्ट वन की कितनी सेल हुई है 159 सेल हुए तू की कितनी सेल हुई है 341 हुई है ठीकी कितनी सेल हुए इसी तरीके से आप एवरेज भी निकाल सकते थे आप काउंटिंग चाहूं तो आप इसको काउंट भी कर सकते थे कि मैं अगर चाह रहा हुए मेरे पास टोटल कितने प्रोड़क्ट है तो मैं क्या करूंगा सेलेक्ट काउंट ब्रैकेट में प्रोड़क्ट आईडी बंद किया और यहां गया यहां मैं एक और चीज़ इसमें चेंज़ यह कर सकता था इसलेक्ट सेलेक्ट सब्सक्राइब और डिटेश नहीं मैं चाह रहा हूं कि और आईडी नहीं कितने ओडर दिये 10248 नहीं कितने ओडर दिये यह मैं आउटपट ओडर आईडी को काउंट करना चाह रहा हूं तो अगेन अपने क्या करूंगा इसलेक्ट अगर आईडी पामा काउंट किसको काउंट करें और आईडी को इस फॉम और डीटेल्स और बाई और आईडी हमारे पास और आईडी थी और आईडी को मुझे आईडी के लिए काफी जादा होगे करके सब चलेगे एक काम करते हम करते हैं इसकी प्रैक्टिस जरूर कर देड़ा प्रैक्टिस नहीं करोंगे कुछ फायदा नहीं प्राष्क पीजए हैं